असी किना तो चुटकारा पौणा है। कि क्योंके जदों सी गुरु बानी नड जोड़ांगे ना सब तो पेलन अवाज आउन दिया एकव अंगार सब तो पहला एक ओँ कार दी आवाज क्यों आओंदी है क्योंके गुरु सहभ ने अखिया बंदिया बाकी बाह भाणी थे तु आप पढ़नी विचारनी है पर सब तो पहला अपने मानवच इ विचार ले कि पारमात्मा एक है क्योंके बाणी जदों सी पढ़ दे या सुन दे या ना ते साड़े मान वेच कि ते ए वैम ना वे कोई परमातमा हो और भी कोई होवेगा गुरू सहीब ने आखिया ए सारी बाणी के सदी है एक ओ अङकार इसलिए गुरू सहीब ने सब तो पहला उपर एक ओ अङकार उचा रिया ते बंदिया जेडा तेरा ये मनुख्侈री रहना एवी केवले काल पुर्ख परमेश वरदा बनाया होया है गुरू सहीब ने आखिया के आकर के परमातमा दे दरते निव जाईए गुरबाणी नड जुड़ जाईए ताके सानू समझा जावे के इस सुरीर नू इम नुखा इसाड़ी काया नू बनाउन वाड़ा के वले एक परमातमा अकाल पुर्ख है ते जदो आसी ये समझ जावा गेना के सानू बनाउन वाड़ा परमातमा है फिर गुरू सहीब सानू अगा समझाओं दे ने ता मह अकुल महा निद राया के बंदिया तेरे सुरीर विच ही परमातमा वस्द है गुरबाणी विच्चों ते अवाज आउन दी है ना कार ही मह अमरित पर पूर है उनो ओ कार अर्गिड है एकते संसारी बाहर ले कार हो गए जेड़न लेट सेमेट नाल बनावने यह यह अगनो वीकार है जिड़ना गुरूरबाणी विच्च कार ही मह अगो आत्मा आख दे आเขा सड़ी ये आत्मा सड़ी जिन्द है अंदर रहां दिया। ये सद अटा मनुख़ा श्रीर एक कार्दा रूप है . ति blameांध क्षम कई हैं। ये नहीं के कोई थोड़ा जया, गुरु सहीब ने अख्या पर पूर, बहुत मात्रा विच पर पूर है, तेरे अंदर पंडारे परे हो ये ने, पर ओ जे तू रांग मानने ने न, ते पहलों तेनू गुरवाणी नड पूरे गुरु नड जुड़ना पवेगा, क्योंके ते जीरा पूरा गुरु हे न, वो शानू माडी संगततों जहर वाडे पासे वाजिव व अमिरतवल लेके आवेगा, वो शानू माडी संगततों साद संगत विच ले आके बढ़आएगा, क्योंके साद संगत विच आके शानू वड़िया लिया ज λέए है, उने आम केड़़ ओ है साथ नाम गुरु साहब ने आखिया ओ सचा नाम है जिस दे नाम सचे नाम नल जुड़ेयां सानु वड़ेयां मिल दियांने जिस साथ संगत विच बैठके सानु परमात्मा दे रंग मानननों मिल देने गुरु पाथ्षा जी ने सानु पावन शब्द विच समझाऊना कीता के बंदया तेरी एक काया नु बनाया परमात्मा ने ते सदे अंदर कौन है केवल एक महा निदर आया ओ काल पुर्ख महान जिस दी कोई बराबरी नहीं है ना कोई कर सकता है केवल एक ओंकार पाव के एक परमात्मा एक ओ सुप्रीम लौड ओ ही तेरे अंदर वस्द है ते उसने ही ये सारी काया नु बनाया है गोरगम ग्यान बतावै पेदा गुरु पाथ्षाजी ने आखेया के बंदया तेरी काया नु परमात्मा ने बनाया तेरे अंदर वस्दा भी परमात्मा है ते होन तेनु ग्यान भी ओना चाहिदा है ग्यान केस्तरा होवेगा गोर गम ग्यान जिसी ग्यान लेना है न ते सानु ग्यान केस्तरा होवेगा गोर गम गम तो पाव के मारग गुरु वाले मारग ते सत गुरु दे सचे मारग ते चलके सानु ग्यान हासल हुंदाए सानु ग्यान के ते अदूरे कोड़ जाके नहीं मिलना जैसी ग्यान लेना है ना ते ग्यान किस तरह मिलेगा गुर गम गुरु वाले मारग ते पाव के गुर्णानक दी सिख्या अनुसार चलके ही सानु ग्यान मिलदाए जैसी गुर्णानिक दी सिख्या ते नहीं चल दे ते सानू ग्यान नहीं मिलेगा क्योंके गुर्णानिक सहब जी दी सिख्या अनुसार चलांगे ना ते फिर जाके सानू सोजी आवेगी के बंदिया असल करन की आया ते कर की रहे ग्यान उसनु आख देने ना जिड़ा सड़े मननु निखार देवे जड़ा सड़े अंदर एक ग्यान नड़ परदेवे जदो मनुखे मन दे अंदर ग्यान आजावे फिर ओ शुब गुणवाडियां गला करदा है फिर ओ हर एक गलनू सोच विचार के करदा है जोदो कोई वी इनसान आपा विचर दे आना संसार विच जोदो कोई वी इनसान कोई वी मनुख इस संसार विच बहुत स्यानी गल करदे वे ते असी आख दे इसनू ग्यान बड़ा चंगा है इसने ग्यान प्रापत कीता है एक ग्यान वाडियां गलां कर दा है ते वो ग्यान आवेगा कितों वो कोई संसारी ग्यान नहीं ए ब्रम ग्यान वाडिय अवस्त है संसार वाला ग्यान ते बहुत पिछे रह गया क्योंकि अपा वेख दे आना जिड़ा संसार ने होन ग्यान हासल कीता है वो गुर्णानक सह पाथ्षय जी ने सड्डे 500 साल पे लोई उचार देता संसार वाला ग्यान ब्रह्म ग्यान तो बहुत पिछे है ते गुर्णानक सह ने अख्या बंदे आज़े तु ग्यान लेने ना ते तेनु गुरु वाले मारग ते चलना पवेगा ते गुरु वाला मारग केड़ा है उन साधे मान वेचे सवाल आंदा होवेगा ना कि गुरू वाड़ा मारग केड़ा है गुरू साहिब ने आखिया जेड़ा गुरू वाड़ा मारग है ना ओ मिलदा किस तरह है ओ मिलदा है गुरबानी नड जुड़के गुरू दे अग्या करके अर्दास बेंती करके असी अर्दास विच की आखना है साथ गुरू जी तुमरी सरन तुमारी आसा तुम ही सजन सुहे ले राखो राखन हार दयाला नानक करके गोले असी आकर के एहोते अर्दास करनी है जदों असी आकर के एह अर्दास बेंती करांगे सत्गुरु जी के सानु तो अड़ी ही आस है सानु तो अड़ा ही सहारा है असी केवल तो अड़े दरते आये हैं किरपा करके सानु अपने नानक करके गोले सानु अपने करदे गोले अपने करदे नोकर बना लओ सानु अपनी शर्ण विच राखलो सानु तुसी आपने कार्दे चाकरब ना लओ ते सत्गुरु जी सानु क्यों नहीं रखनगे अपनी शर्ण विच जदों असी आकर के ए अरदास करांगे न फिर गुरु सहब सानु तरस करके साड़े ते दया देकर विच आके सानु अपनी शर्ण विच रख लेंगे ते सच जानेयों जदों गुरु ने सानु अपनी शर्ण विच रख ले आना ते फिर की होवेगा गुर गम ग्यान फिर उस वेले सानु ए ग्यान हो जावेगा ग्यान केड़ा है ते आनवेच रखिए ग्यान एक संसारी है ते एक ब्रम ग्यान है असी जुड़ना है ब्रम ग्यान ना लग ते एवी समझ लिए के ब्रम ग्यान सानु कोई होर नहीं दे सकदा जैसी ब्रम ग्यान लेना है ना जैसी ब्रम ग्यान वाली अवस्था ते आउना है ते फिर उस सान के वल गुर्बानी विच्चों मिलेगा गुर्बानी तो इलावा सनु किदर ग्यान नहीं हाफसल हो साकदा क्योंके होर किते ग्यान मिल दाई नहीं है होर किते ग्यान ता मिले जे किते पूरा गुरु होई गुर्बानी तो इलावा गुरु नानक दे दार तो इलावा कोई प ताँ सानु केवल आकर ते गुर्णानक दे दरते जुडना है उसी केवल एक गुर्वानी नल जुड जाइए उसी नित नेमी हो जाइए नामदा आवे आसकरीए ताके उसी भी ग्यान वारी अवस्थाते पाँच जाइए ते गुरु सहीव ने आखेया बंदेया डाइरेक्ट ग्यान नहीं मिलेगा सिद्धा ग्यान नहीं मिल सकदा जे ग्यान नू पाउना है फिर की करना पवेगा गुर गम पाव के गुरु दे मारग ते पहला गुरु नल जुड़ना पवेगा ये नहीं के सिद्धा असी परमात परमाहतम तक पॉंस चुन लेए ऊसी पेले अपने गुरु को लवन हैगा उन गुरू गरंच से पाथ. पाच्छाम जी दी गुर्बाणी ऊन नो परमा कि लर्वन कर दोंदीया। ज़दो असी गुरबाणी नो पढ़दे आ, सुन दे आ, माने वेच विचार दे आ, कथा कीर्तन सरवन कर दे आ ज़दो भी असी बाणी नो जप दे आ, पाथ कर दे आ, तिक सानू बाणी विचो ए अनमोल खजाना मिल दा है साड़े मान दे अंदर ग्यान पैदा हुंदा है जिस ग्यान नो हासल करके असी परमात्मा तक जा सकते हैं जिस ग्यान नो हासल करके असी परमात्मा नो मिल पावांगे गुरु सहब ऐसे लिए सानु ए ग्यान भक्ष देने गुरू गरंद सहिब जी दी पावन गुर्बाणी नू सौन जब गुर्बाणी दे नाड जुड़ जा क्योंके इस गुर्बाणी दे नाल जुड़ेया ही साधा पार उतारा होगा फिर साधे लोक दे परलोक सवर जावन गे गुरू पाथष्या जी ने आखिया गुरू दे मारगते चल के सानु ग्यान मिल दाय ते हुण ग्यान मिल गया ग्यान ते असल हो गया किस तरह गुरू दे मारगते चल के गुरू दे मारगते चल लेया ग्यान मिल गया ते हुण की ओवेगा बतावै पेद जदों सी गुरू दे मारगते चलके परमातमा दे नाल जुड़न दा जेड़ा एक ग्यान आसल करन लग गए ना पाव के जदों सी गुरू दे नाल जुड़के गुरबानी दे नाल जुड़के जदों साढ़े मन अंदर हिर दे अंदर ग्यान आउना शुरू हो गया फिर की होवेगा बतावे पेद परमातमा दा किसे ने पेद नहीं पाया पर जेडे रब दे पेयारे ने ना जेडे गुरू दे गिर्पा नल ग्यान हासल कर देने जेडे ब्रम ग्यान हासल कर देने फिर ओ रब दे पेद पाव के रब दे नल एक में को जान देने फिर रब दे वेच ते ओना दे वेच कोई पैद नहीं रहेंदा असी समझना करिए गुरू सहेब सानू समझाओं देने के गुरू दे मार्गते चल के ज़्यान असल करना है ये ते सपस्ट हो गया के ज़्यान जड़ा है अग गुरू तो बिना नहीं मिलना ते गुरु कौन है ये भी समझ लईए क्योंके संसार विच असी वेख देया न आपने आपनो गुरु कहाँ उनवाले बहुत ने बहुत ने जड़े आख देन देने असी गुरु आ साडेकोल आजाओ साडेकोल आके तुसी खुशिया लेलाओ मंतर लेलाओ असी गुरु आ गुरु सहीब ने आखिया गुरु नड़ नहीं जड़ना जोदों गुरु गुरु गोवेंद सेंग पाथ्षया जी ने ये अपना स्रीरक चोड़ा त्यागणा सी ना ना देड हजूर सहीब दी तरती ते ते गुरु सहीब ने न उसे वेले सारी सिख संगता देगे खलो करके आखिया सारी सबा देवेच गुरु सहीब ने आखिया के पलेओ ए अपने त्याण वेच रखना तो आनू गुरु बहुत मिलनेगे गुरु ते हर एक मोडते मिल जावेगा गुरु गुबेंच संग मारा जी दसम पाथशा जी ने ए बोल आखिये गुरु सहीब ने आखिया संगत जी आप जी नू गुरु ते बहुत मिल जावनेगे गुरु ते हर एक मोडते बैठे पर सत गुरु तो आनू एक थाँते मिलेगा केवले को गुरु नानक दे दरते सत गुरु हर एक पासे नहीं है गुरु हर एक पासे मिल जान दे हर कोई आख दे मैं गुरु हुआ मैं गुरु हुआ मेरे कोड आ जाओ गुरु सहीब ने आखिया जीड़ा मैं मैं करे ना असल विच ओ गुरु ही नहीं है सत गुरु ते दूर दी गल वह गुरुी नहीं है क्योंकि जड़ा गुरु उन्द ए ना गुरु दा अर्थ की है गुरु उन्द ए जड़ा शिक्षा दवे जड़ा समझा वे जड़ा ग्यान दवे ते ज़िसदे अंदर आप ही महले मैं गुरू, जिड़ा आप मैं मैं करदा है, कि ओ सानू समझा पावेगा, नहीं समझावेगा, ओ आप मैं करदा है, साड़े अंदर भी मैं आजावेगी गुरु सहीब ने आखिया बंदिया तू गुरु नाड नहीं तू केवल साथ गुरु नाड जुड़ना है ते साथ गुरु कौन है केवल एक उवंकार गुरु सहीब ने आखिया एक परमातमा साथ गुरु है साथ गुरु दा अर्थ की है साथ तो पाव के सच्चा गुरु असी जुड़ना है, सचे गुरु नाड, गुरु बाउत ने, याद रिखिये, गुरु ते साथ गुरु विच बाउत अंतर है, एना समझिये के गुरु वी को ते साथ गुरु वी को नहीं, एना दोमा विच बाउत डिफरेंस बाउत अंतर है, साथ गुरु दा अर्थ करिये ते अर्थ की बनदा है, सच्चा गुरू, ते जदो असी गुरू वाले पास से जावांगे, ओ केवल गुरू, ते सानू की दे नड जोड़े है, ये असी जरूर ते आनवेच रखी है, सानू गुरू गुबिंद संग पाथशा जी ने केवल एक सच्ची बाणी, जड़ी गुरू बाणी नड नहीं जोड़े है, सानू गुरू पाथशा जी ने पूरे गुरू दी सच्ची बाणी नड जोड़े है, ते गुरू सहीब ने आखिया, सच्ची बाणी नड जोड़के, असी आपना आप सवार लईये, ते जदो असी सच्चे साथ गुरू दी इस गुर्गम ग्यान जदों असी गुरू दे मारगते दसी होई सिख्या अनुसार पाव के जदों असी गुर्णानक दी सिख्या अनुसार गुर्बाणी नल जुड़के अपना जीवन सफला कर लवांगे ना साधे अंदर ग्यान आ जावेगा ते जदों असी गुरू दे दसी ह कोई मारगते चल पए गुरबाणी नल जुड़के ग्यान हासल कर लेया ते फिर की ओवेगा फिर गुरु साहिब ने आखिया उस वेले बतावे पेद जिड़ा काल पुर्ख रब है न उस दा पेद कोई नहीं पा सकदा पर जिना ने ब्रहम ग्यान हासल कर लेया जिड़े जान देने फिर ओ राब दे नाल ओना दे लही राब दे कोई पेद नहीं रहें दा जेड़े राब दे प्यारे हो गए परमात्मा ओना नू आपने नाल एक मेक कर लें दा फिर गुरु दे प्यारे विच ते गुरु विच कोई अंतर नहीं कोई पेद नहीं रहें जान दा गुरु सहीब ने विखुक इतनी वडियाईया बक्षियाने। गुरु सहीब ने आख्या बंदिया। परमात्मा तेनू आपने नाल एकमिक कर लवेगा। तेनू आपने नाल जोड लवेगा। बस करना किया है। असी गुर्गम ज्यान बतावे पेद। असी गुरु दे दसे होई मारगते चलना है। असी गुरु दी सिख्या अनुसार आपना जीवन जेवन है। क्योंके जदों असी गुरु दी सिख्या अनुसार आपना जीवन जेवन जेवांगे। ताही जाके असी परमात्मा तेनाल एकमिक हो सकते है। क्योंके प्रमात्मा नू मिलन लई गुर्बाणी नल पेल नो जुड़ना पवेगा याद रखिए प्रमात्मा नल डिरेक्ट नहीं एदा नहीं कि असी आप सोचेया के राबनू मिलना है चलो जी राबनू मिल लई गुरु साहिब ने आखिया इतना सौखा नहीं है ये ते ओ वाला मारग यह है खन्यों तिखी वाल हो निकी एत मारग जाना गुरु साहिब ने आखिया इस मारग ते आONले एक खंडे नालोवी तिख्णा खंडे दीता आरूं मिल दी है ना उस तो भी तिख्णा वाल हो निकी जेड़ ए साधे वालं देने ना इना नालोवी बरीक ए मारग है एत मारग जाना गुरु साहब ने आखिया इस मारग ते चलना कोई सोखा नहीं कोई विरलाई ने जेड़े इस मारग ते चलना के सफलता प्रापत कर देने ए नहीं कि असी माने वेच सोचे आ गुरुनू मिलना है जी राबनू मिलना है चलो मिल पए इतना सौखा नहीं राबनू मिलना जैसी राबनू मिलना है न तुप सानू पेला आपने अंद्रो मैनू मारना पवेगा राबने आखिया सौखा भी नहीं आते आउखा भी नहीं है आउखा क्यों नहीं है क्योंके गुरु सहीब ने सानु गुरवाणी बक्ष दिती गुरु सहीब ने आखिया गुरवाणी नड जुड़ जाओ इस तो वद ते गुरु सहीब ने कुछ नहीं आखिया ना गुरु सहीब ने आखिया मनुख ने करना की है मनुख ने केवल एक कदम चकना है तो अग्गों क्रोडा पेंडे गुरू आप लेनावेगा चारण शरण गुर एक पेंडा जाए चल साथ गुर कोट पेंडा आगे होई लेता है कि जिसी गुरू नल सत गुरू अकाल पुरुख नल जुड़ना एना जिसी परमातमा दी शरण विच जाना है तो असी केवल एक कदम चकीए ते सत गुरू अकाल पुरुख सानू करोडा पेंडे आप लेनाओ दा है गुर्णानक दी सिख्या अनुसार अपना जीवन जेवनांगे जदों सी गुरु दी सत गुरु अकाल पुर्ख प्रमेशवर दे दसे होई मारगते चलांगे गुर्णानक दी सिख्या अनुसार अपना जीवन जेवनांगे सानु ग्यान में हासल होवेगा ते जदो ग्यान हासल होगे अब तावै पेद फिर उस प्यारे वेच ते रबदे वेच कोई अंतर नहीं परमात्मा दे नाल एक में को जान देने पाव के आत्मा दा परमात्मा नाल मेल हो जान दा है उलटा रहे अपन्ग अछेद वेखो गुरु सहीब ने कितनी कमाल दी गल आखी गुरु सहीब ने आखिया कि पहलों असी समझ लेया कि इस सुरीर नू बनाया परमात्मा ने इस सुरीर नू परमात्मा ने बनाया फिर ताम है अकुल महा ने दर आया फिर इस परमात्मा दे बनाई सुरीर विच वस दा कौन है आप परमात्मा दा इस सुरीर विच वस है बनाया भी परमात्मा ने अंदर वस दा भी परमात्मा है ते जिसी उस परमात्मा नो मिलना है फिर सनु गुरू दे दसे होई मारगते चल के ग्यान हासल करके प्रमात्मा नड मेल करना पवेगा ते जदों प्रमात्मा दे नड मेल हो गया फिर की वस्था बन जान दी है उल्टा रहे अपंग अचेद उल्टा उल्टा रहे दा अर्थ की है उल्टा रहे तो पावे के गुरु सहीब ने आखिया जदो असी ब्रह्म ग्यान हासिल करके प्रमात्मा नल एक मेको जान दे आना फिर की उन्दा है फिर असी संसार वाले पासे उल्ट जाने है पाव के पहलों थे असी संसार नल जुड़े हो एसी सानु ब्रह्म ग्यान दी कोई अवस्था नहीं सी सानु ग्यान हासिल नहीं सी होय पर हूँ जदो सानू ब्रहम ज्ञान हासल हो गया असी संसार वाला पासा त्याग देता। जेस संसार विच पहलों ए मनुख जुड़या सी ना। जैससे संसारी ए मोव माया विच फसेय उया जिते जदो। ब्रह्म ग्याना स्ल्वएया। हुण एससारी मोव माया त्याग के ए विकारां तो चुटकारा पाके। एक केवल परमातमा दे नाम नल जुड़ गया, ते जोदो परमातमा दे नाम नल जुड़ गया, फिर उल्टा रहे अपांग अच्छेद, होन ए संसार नालो एदी सुर्ती टोट गई, होन ए संसार नालो वक्ष हो गया, पाव के जिस तरह गुरू सही बने आखे आना, के जिडा ए मार Γते चल दे, ओ कोई विरला ही उन्दा भी। होन ए विरलीयां विच आउन लग गया, ए विरला हो गया, पाव के ए निरलेप हो गया संसार तों, ये विरला बनके परमातमादे दसे होई मारगते चलके ग्यान हासल करके अकाल पुर्खनाल जुड़ गया जिस अकाल पुर्खनाल जुड़ेयां लोक सुखिये पर लोक सुहेले नानक हरप्रब आपे मेले वाला जीवन बन जान दाए गुरु पात्षा जी किर्पा करन सानुवी के दरे समझ आ जावे के असीवी आपने अंदर एक ज्यान वाली अवस्था बना लईए सानुवी गुरु सहीव आपने शरण वेच राख के एक ज्यान भक्षन सानुवी गुरु सहीव ए आपने चरणा नल लालैन तांके साड़े लोक ते प्रलोक सवर जान असीवी अरदास करिये सत गुरु जी, तुमरी सरण तुमारी आसा, तुमही सजन सोहेले, राख हो राख गुरु पाच्षाजी सानु अपनी शर्ण विचराखलो तांके साड़ा ए मनुख्षा जीवन सफला हो पावे गुरु पाच्षाजी किरपा करन सुरबत नू चड़ी कला बख्षण। गुरु पाद्शा जिदा को टान कोड शुक्राना जिना ने आप रसनाते वर्त के विचारां करवाईयां हो या बेंत पुलादी खिमा वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फते